तो मुझफर नगर से खबर है जहां बेखौफ चोरों का आतंक देखने को मिल रहा है आर्पीएफ जवान के घर को उन्होंने निशाना बनाया है अंगूटी सबेद 15 लाग के जेबरात लेकर ये फरार होके 30 हजार की नगती पर भी हाथ साफ किया है सुचना के बाद मौके पर पुलिस पौच्ची अपमावले की जाज की जा रही है शापूर थाराच्षेत्र के रसूलपूर जाटान का ये पूरा मामला है तो बेखौफ चोरों का आतंक यहां पर बना हुआ है देखने को मिल रहा है एक आरपिएफ जवान के घर को इनोंने निशाना बनाया है इसके साथ ही देखिए मुझफफर नगर की तस्वीर भी आपको दिखा रहे है जहां पर आरपिएफ जवान के घर को निशाना बनाया गया अंगूटी समेट 15 लाग के जेव रात लेकर वो फरार हो गए कर गई पूरा मामला है यहां पर चोरो का किस तरीके से होसले बुलंद यहां पर नज़र आ रहे हैं आपको बता रहे हैं कि आरपिएफ जवान के घर को चोरो ने निशाना बनाया है अंगूटी समेट 15 लाग के जेव रात यह लूट कर फरार हो गए तीस हजार की नगती पर भी हाथ साफ किया है जो जानकारी मिल रही है फिलाल जो पुलिस है इस पूरे मामले की जांच कर रही है आसपास किसी जीवी फुटेज को भी खगाला जा रहा है और जल्द गिरफतारी होगी यह भी आसवाशन पुलिस की तरफ से दिया गया है चौरो के होसले बुलंद मुझफपन अगर से पूरा मामला है किस तरीके से चौरो का आतंक की यहां पर देखने को मिल रहा है आपको बता दे आर पिएफ जवान के खर को इन्होंने निशाना पनाया है यहां पर चौरी की लूट पार्ट की 30,000 की नगती लेकर यह फरार हो गए जो जानकारी मिल रहे है इसके साथ ही कई जेवराथ जिनकी लूट पार्ट भी रोने की है अलाकि पुले सब इस पूरे मामले की जाच कर रही है इसके साथ ही बताय जा रहा है कि जल्द ही चौरो की गिरफतारी होगी